नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 27 अक्टूबर 2020 के daily current affairs burning news discussion में आपका स्वागत है। आज की सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैं आपको बताऊंगा। आगे बता दूं, इस लेक्चर की पीडीएफ के लिए आप Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। साथ साथ इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप अपने जेन्युइन डाउट्स भी पूछ सकते हैं। मेरी मदद करने के लिए आप ज्वाइन बटन दबा के चैनल के मेंबर ही बन सकते हैं, वहां कुछ और वीडियोस मिल जाएंगी। चलिए, centre promises law to check stubble burning. Stubble burning के बारे में आपको पता ही है दोस्तों, पिछले दो तीन सालों से लगातार एक ट्रेंड आ रहा है। मैंने पहले की Current Affairs की वीडियो में भी कवर किया है कि दिल्ली में सर्दियों के समय पे भैया एक काला रंग का धुआं सा फैल जाता है आसमान में। इतना ज्यादा पॉल्यूशन हो जाता है कि सांस लेने लायक हवा नहीं रहती है, और उसमें एक मेजर रोल प्ले करता है स्टबल बर्निंग। स्टबल बर्निंग क्या होता है दोस्तों कि विंटर क्रॉप को प्रोड्यूस करने के लिए जो आपके राइस और वीट के पुराने डंठल होते हैं, अब उस डंठल को अगर हाथ से उखाड़ने जाएंगे पंजाब हरियाणा के किसान तो बहुत समय लगेगा। तो ये पंजाब हरियाणा के किसान क्या करते हैं, इन डंठलों को जला देते हैं। जलाने की वजह से बहुत धुआं होता है और हवा थोड़ी सी भी दिल्ली की तरफ अगर हो गई तो ये पूरे का पूरा स्टबल बर्निंग का जो धुआं है ना, वो दिल्ली पहुंच जाता है। अब बात यहां पे यह है कि ये प्रॉब्लम फिर से ये दिल्ली में आ रही है, दिल्ली में सर्दियां आ रही हैं और स्टबल बर्निंग की प्रॉब्लम बढ़ रही है। सुप्रीम कोर्ट ने सेंटर से पूछा कि भाई आप कर क्या रहे हो, तो सेंटर ने बोला है कि देखिए सर, हम ऑर्डिनेंस के रास्ते जल्दी ही कुछ नेशनल कैपिटल रीजन के आसपास स्टबल बर्निंग की प्रैक्टिस को रोकने के लिए कुछ कहेंगे। और ये किसने बोला, ये सॉलिसिटर बोलना, सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने बोला on behalf of the government in Supreme Court. इन्होंने बोला कि भाई बातचीत चल रही है और जल्दी ही एक ड्राफ्ट लेजिस्लेशन लेके आया जाएगा स्टबल बर्निंग को रोकने के लिए। बट प्रॉब्लम यह है कि ऐसा लग रहा है कि अभी तक मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर से इस बारे में कोई भी डिस्कशन नहीं हुआ है। अभी देखिए स्टबल बर्निंग रोकनी है तो एग्रीकल्चर का मामला है, तो obviously ministry of agriculture involve होगा। तो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर से ऐसा लग रहा है कि कोई भी बात हुई नहीं है। स्टबल बर्निंग बहुत तेजी से हो रही है पंजाब और हरियाणा में, इसके चलते पॉल्यूशन बहुत तेजी से बढ़ रहा है। मंडे को मोस्ट प्रॉब्ली 1200 इंस्टेंसेस हुए स्टबल बर्निंग के। ये सब पता कैसे चलता है, देखिए एक फोरकास्टिंग सिस्टम है सफर नाम का, किसका है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस का। इसमें यह बोला जा रहा है कि स्टबल बर्निंग के चलते जो एयर क्वालिटी है आपकी दिल्ली में वो बहुत ज्यादा घट रही है, और ओवरऑल दिल्ली का जो एयर पॉल्यूशन है उसमें स्टबल बर्निंग का कितना परसेंटेज कंट्रीब्यूशन है, तो 16 परसेंटेज कंट्रीब्यूशन है। दिल्ली में पॉल्यूशन केवल स्टबल बर्निंग चलते नहीं है, जो दिल्ली में व्हीकल्स चलते हैं उनसे हवा निकलती है, जो इंडस्ट्रीज है दिल्ली में उनसे पॉल्यूशन गंदा होता है, एनवायरमेंट गंदा होता है। तो ओवरऑल स्टबल बर्निंग का कंट्रीब्यूशन कितना है, 16%।
ऑलरेडी क्या दिल्ली एनसीआर में इसको रोकने के लिए कुछ किया जा रहा है? बिल्कुल किया जा रहा है। ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान, इसको देखता कौन है? एनवायरनमेंट पॉल्यूशन अथॉरिटी। ये ऑलरेडी एक्टिव है। यहाँ पे environment pollution authority supreme court की गाइडेंस के अंदर ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान के इंप्लीमेंटेशन को देख रही है। इसमें बहुत सी चीजें की गई हैं, जैसे कि अगर पॉल्यूशन बढ़ा तो डीजल जनरेटर्स का इस्तेमाल को बैन कर दिया जाएगा, व्हीकल मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट किया जाएगा डिग्री ऑफ पॉपुलेशन के हिसाब से, डिग्री ऑफ पॉल्यूशन के हिसाब से। बट एक्चुअली में ये सारे मेजर्स कुछ भी रियल इफेक्ट दे नहीं रहे हैं ग्राउंड पे। दिल्ली की हवा लगातार गंदी हो रही है। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में चीज काम आएगी और तीन चार दिन पहले ट्रंप साहब ने भी बोल दिया कि दिल्ली की हवा फिल्दी है, जिसको मैंने आज के एडिटोरियल डिस्कशन में कवर भी किया। अगली न्यूज निकल के आ रही है, जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी वाली वैक्सीन है, इसमें कुछ पॉजिटिव न्यूज निकल के आ रही है। देखिए, ब्रिटिश ड्रग मेकर है एस्ट्राजेनेका, इसने इस वैक्सीन को डेवलप किया, इसके ट्रायल्स इंडिया में भी चल रहे हैं। वैक्सीन का नाम है A Z T one two two, इसको C H A D O X one भी बोला जाता है। इस वैक्सीन को मैंने पहले कवर किया है, इसका एक्सपेरिमेंटल फेज चल रहा है और एक बहुत अच्छी चीज इस वैक्सीन में देखने को मिल रही है कि जो इम्यून रिस्पॉन्स ये यंग एडल्ट्स में दे रही है, वही इम्यून रिस्पॉन्स ये बूढ़ों में भी दे रही है। हम सबको पता है कि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है वैसे वैसे जो हमारा इम्यून रिस्पॉन्स है वो कमजोर होता है, और कमजोर इम्यून रिस्पॉन्स के चलते कोरोना वायरस ने बहुत बूढ़े लोगों की जानें ली हैं। तो अगर ये वैक्सीन थोड़ा सा भी बूढ़ों को बचा पाए तो इस वैक्सीन की जो इफेक्टिविटी है वो ज्यादा मानी जाएगी। और ऐसा कहा जा रहा है कि ये जो एस्ट्राजेनेका ने जो वैक्सीन बनाई है आपकी A Z D one triple two, जिसको C H A D O X one भी बोला जाता है, ये वैक्सीन जितना इम्यून रिस्पॉन्स यंगर पीपल में लेके आ रही है उतना ही इम्यून रिस्पॉन्स एल्डर पीपल में भी लेके आ रही है। तो ये एक अच्छी न्यूज है। हालांकि अभी भी इसको कॉमर्शियल बेसिस पे प्रोड्यूस करके लोगों को एडमिनिस्टर करने का क्लियरेंस नहीं मिला है, उसमें अभी पांच से छह महीने और लग सकते हैं अगर कुछ एडवर्स इफेक्ट नहीं आता है तो। जनरल स्टडीज पेपर टू में ये चीज आपको काम आएगी। फिर ये न्यूज पिछले तीन चार दिन से लगातार एडिटोरियल Current Affairs में डिस्कस कर रहा हूं। भैया सेक्रेटरी ऑफ स्टेट यूएस के माइक पॉम्पियो और उनके ये जो एस्पर साहब हैं ये इंडिया में आ चुके हैं और इंडिया में लास्ट फाउंडेशनल एग्रीमेंट इन दोनों के बीच में साइन होगा। डिफेंस मिनिस्टर जयशंकर, ये डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह और एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर जयशंकर साहब इनसे मिलेंगे। अभी के लिए इंडिया और यूएस में तीन अरेंजमेंट्स ऑलरेडी साइन हो चुके हैं। एक तो जिसोमिया ऑलरेडी साइन हो चुका है, एक लेमोवा ऑलरेडी साइन हो चुका है, एक कॉमकासा ऑलरेडी साइन हो चुका है और अभी के एग्रीमेंट में ये बेसा साइन होने वाला है। जिसोमिया, बेसा, लेमोवा, कॉमकासा ये क्या होता है मैं पहले आपको बता चुका हूं। पिछले तीन चार दिन से इसके बारे में बातचीत हो रही है। अगर नहीं पता है पॉज करके आप यहां पढ़ लीजिए, नहीं तो पीडीएफ में आपको Telegram Group में अवेलेबल करवा दूंगा, वहां पढ़ लीजिएगा।
तो this is the last agreement. और कहा जा रहा है कि बेसा का एक्सेस मिलने के बाद एक बार अगर इंडिया को बेसा यानी basic exchange and cooperation agreement on geospatial cooperation ये साइन हो गया तो जियो स्पैटियल मैप्स जो है यूएस के वो इंडिया को अवेलेबल हो जाएंगे और फिर इंडिया की ड्रोन स्ट्राइक्स और मिसाइल स्ट्राइक की जो एक्यूरेसी है वो बहुत जबरदस्त हो जाएगी। और मोस्ट प्रॉब्ली बेसा साइन होने के बाद हमें यह भी उम्मीद है कि जो यूएसए के हाईएस्ट क्वालिटी के मोस्ट डिफेंस जो एडवांस्ड उनके मिलिट्री ड्रोन्स हैं वो भी मोस्ट प्रॉब्ली यूएसए शायद हमको बेचेगा। इस मीटिंग में एक मैरीटाइम इंफॉर्मेशन एग्रीमेंट को साइन करने की बात हो रही है। India already maritime information agreement Australia Japan के साथ साइन कर चुका है, यूएस के साथ भी यहां पे साइन होगा। फिर कुछ ऑफिसर्स को पोस्ट की जाने की बात कर रही है यूएस सेंट्रल नेवी कमांड में, यूएस इंडो पैसिफिक कमांड में। वो चीजें उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आप नहीं भी देखोगे तो कोई खास नुकसान नहीं होगा। जीएस पेपर टू में ये न्यूज आपको काम आएगी। फिर efforts to block child pornography. देखिए मेजर सर्च इंजन जो गूगल है उसने दिल्ली हाई कोर्ट को इन, इन्फॉर्म किया कि देखिए हम लोग पूरी कोशिश कर रहे हैं कि चाइल्ड पोर्नोग्राफिक कंटेंट हमारे प्लेटफॉर्म पे ना आए। तो गूगल में, भाई गूगल के बहुत से आपके प्लेटफॉर्म्स हैं, हैंगआउट्स है, आपका ये यूट्यूब तो आप जानते ही हो, गूगल सर्च इंजन है, तो किसी भी प्रकार से गूगल के किसी भी प्लेटफॉर्म पे कोई भी चाइल्ड पोर्नोग्राफी से रिलेटेड कंटेंट ना आ जाए। लेकिन जो गूगल के रिप्रेजेंटेटिव है एडवोकेट सज्जन पुवाया, इनका यह बोलना है कि देखिए सर, जैसे ही हमारे प्लेटफॉर्म पे चाइल्ड पोर्नोग्राफी से रिलेटेड कोई भी कंटेंट रिपोर्ट होता है हम उसको तुरंत ब्लॉक कर देते हैं, it is immediately banned and blocked. Problem यह है कि जब वीडियोस अपलोड करते हैं, अपलोड करने के समय उन वीडियोस में, उन इमेजेस में कोई पोर्नोग्राफिक या फिर अगर कोई ऑब्जेक्शनेबल कंटेंट है उसको हम आइडेंटिफाई करते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से और मशीन लर्निंग से। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, इनकी कुछ सीमाएं हैं। ये हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट तरीके से काम नहीं कर सकती कि मतलब कि आप ये बोल दो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के दम पे हम एक फोटो डालेंगे और फोटो को डालने से पहले, प्रोसेस करने से पहले ही पता चल जाएगा कि वो चाइल्ड पोर्नोग्राफी से रिलेटेड है, ये बहुत मुश्किल है। इनफैक्ट यूट्यूब में अगर कोई वीडियो अपलोड होती है तो उसमें भी प्रोसेस करते समय बहुत बार गूगल से मिस हो जाता है या यूट्यूब एल्गोरिदम से मिस हो जाता है कि कहीं ये वीडियो चाइल्ड पोर्नोग्राफी से रिलेटेड तो नहीं है। तो मिस्टर पुवाया ये बोल रहे हैं कि देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के जो हमारे सॉफ्टवेयर हैं वो हम धीरे-धीरे उनको प्रोसेस करके और अच्छा कर रहे हैं। समय आने के साथ साथ हम इसको इतना ज्यादा एफिशिएंट कर देंगे कि तुरंत हम ऐसे कंटेंट को ब्लॉक कर दें। अभी के लिए जैसे हमको ऐसी रिपोर्टिंग मिलती है कि कोई गलत वीडियो या कोई गलत इमेज हमारे प्लेटफॉर्म पर अपलोड हुई है, हम उसको तुरंत हटा देते हैं।
तो मिस्टर पुवाया ने दिल्ली हाई कोर्ट के रिस्पॉन्स में यह बोला है कि जो भी थोड़े बहुत आपको चाइल्ड पोर्नोग्राफी से रिलेटेड कंटेंट हमारी वेबसाइट पे दिखते हैं, वो तब दिखते हैं जब वो कुछ समय के लिए हमारी वेबसाइट पे आते हैं, क्योंकि रिपोर्ट करते समय ही हम उनको ब्लॉक कर देते हैं। हाँ, प्रोसेस करते समय चूंकि बहुत ज्यादा कंटेंट गूगल मैनेज करता है तो मैनुअल वेरिफिकेशन उस कंटेंट का पॉसिबल नहीं है। तो ऑटोमेटेड लर्निंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के थ्रू इन चीजों को करने में थोड़ा समय लगेगा, उस लेवल की टेक्नोलॉजी लाने में थोड़ा समय लगेगा। अगली न्यूज है Chileans vote for new constitution. Chile नाम की कंट्री में एक नए कॉन्स्टिट्यूशन को लाने के लिए लोगों ने वोट किया है। एक्चुअली चिली नाम की इस कंट्री में एक रेफरेंडम हुआ है। अगर आप चिली की लोकेशन देखिए तो ये जो पतली सी स्ट्रिप नजर आ रही है ना, साउथ अमेरिका नाम का जो कॉन्टिनेंट है, साउथ अमेरिका के वेस्टर्न एज पे आपको चिली नाम की छोटी सी कंट्री दिखती है। चिली के ईस्ट में आपको दिखता है अर्जेंटीना, यहां पे दिखता है सेंटियागो। ओके, चिली के नॉर्थ में आपको पेरू और इस तरफ आपको बोलीविया नजर आ रहा है। तो अर्जेंटीना, बोलीविया और पेरू, ये तीन कंट्रीज बॉर्डर कर रहे हैं आपके चिली को। चिली किसके साथ बॉर्डर बनाता है? तो पैसिफिक ओशन के साथ बॉर्डर बनाता है। इसके वेस्ट में आपका पैसिफिक ओशन है, साउथ अमेरिका के वेस्टर्न एज पे पड़ता है आपका चिली। चिली में अभी एक रेफरेंडम हुआ है और जो इनका बहुत पुराना कॉन्स्टिट्यूशन था जो डिक्टेटर के एरा के दौरान लेके आया गया था, इसको रिप्लेस करने की बात की गई है। यहां पे 1973 से लेके 1990 में एक डिक्टेटर राज किया करते थे ऑगस्टो पिनोचेट। ये जो कॉन्स्टिट्यूशन लेके आए थे, इस कॉन्स्टिट्यूशन को हटाने के फेवर में एक रेफरेंडम पास करा है चिली में। ओके, यहां पे जो अप्रूव कैंपेन है, मतलब जो ये बोलता है कि भाई रेफरेंडम के थ्रू कि पुराने कॉन्स्टिट्यूशन को हटाओ, तो 99% वोट्स की जब काउंटिंग हुई तो पता चला 78.28% वोट्स बोल रहे हैं कि पुराना कॉन्स्टिट्यूशन हटाओ। 21.72% लोग अभी भी ऐसे थे जो बोल रहे थे कि नहीं भाई पुराना कॉन्स्टिट्यूशन रखो। प्रेसिडेंट सेबेस्टियन पिनेरा ने बोला है कि अब हमारा देश साथ आएगा, हम लोग साथ मिलके एक नए संविधान को बनाएंगे। ये स्पीच प्रेसिडेंट सेबेस्टियन पिनेरा ने मोनेडा पैलेस से दी है। और अब प्रेसिडेंट साहब ने अपने देश के लोगों को एक कॉल दी है कि जब तक हम सब मिलजुल के एक ऐसा संविधान नहीं बना लेते जो सबके लिए है, तब तक हम शांत नहीं बैठेंगे। इस तरीके की अच्छी अच्छी बात लीडर्स दुनिया भर में करते हैं। एक और छोटी सी न्यूज निकल के आ रही है, सीरिया में जैसे तैसे मार्च 2020 में एक ट्रूस हुआ था। आपको पता है सीरिया एक ऐसा देश है जो सारी अलग-अलग कंट्रीज के लड़ने का अड्डा बन गया है। तो यूएस तो इन्वॉल्व है ही वहां पे, ईरान भी इन्वॉल्व है यहाँ पे, टर्की भी इन्वॉल्व है, रशिया भी इन्वॉल्व है। अभी सीरिया में जो रूलिंग स्टैब्लिशमेंट है उसको रशिया सपोर्ट कर रहा है, जो रूलिंग गवर्नमेंट है सीरिया की, और जो रेबल्स हैं सीरिया के उनको कौन सपोर्ट कर रहा है? तो टर्की सपोर्ट कर रहा है। अगर आप सीरिया का नक्शा देखो तो ऊपर एक बहुत बड़ा बॉर्डर टर्की के साथ बनता है। टर्की के हालात दोस्तों इतने खराब है ना टर्की की जो फॉरेन पॉलिसी है बड़ी खतरनाक सी हो रही है। वो अपने इंटरनल मामलों में घुसने के बजाय दूसरों मामलों में बहुत घुस रहे हैं। तो कश्मीर के इशू को उठा रहे हैं, पाकिस्तान को एफएटीएफ से निकालने की कोशिश कर रहे हैं। और टर्की में आपको पता है टूरिज्म बहुत फेमस है टर्की का, तो इस्तानबुल, कैपाडोशिया, अंकारा, ये सब बड़ी जबरदस्त जगह है टर्की की, जहां पे बहुत टूरिज्म होता है। आपको पता है कि टर्की की जो टूरिज्म इंडस्ट्री है ना, पूरी की पूरी जो साउदर्न टर्की है उसकी टूरिज्म इंडस्ट्री इस सिविल वॉर के चलते, सीरिया में जो बवाल हो रहा है उसके चलते बहुत ज्यादा अफेक्टेड है। उसके बाद भी टर्की बाज नहीं आ रहा है। टर्की सीरियन रिजाइम के अगेंस्ट जो रेबल्स लड़ रहे हैं उनको सपोर्ट कर रहा है। और आप देखिए कि सीरिया एक ऐसा जगह बन गई है जहां पे टर्की और रशिया एक दूसरे के अगेंस्ट लड़ रहे हैं। रिसेंटली रशिया ने एक एयर स्ट्राइक की जिसमें टर्की बैक्ड 78 रेबल्स मारे गए। ये एयर स्ट्राइक हुई है इदलिब नाम की प्रोविंस में। अगर आप इस नक्शे को देखोगे तो यहाँ पे आपको इदलिब नाम की ये प्रोविंस नजर आ रही है। इस तरफ लताकिया प्रोविंस है, इधर हामा प्रोविंस है, इधर अलेप्पो प्रोविंस है। हालांकि ये प्रोविंस देखने की उतनी जरूरत है नहीं। ये सीरिया का मैप है और सीरिया के वेस्टर्न एज पे मेडिटेरेनियन सी है। एक बार यूपीएससी प्रीलिम्स में सवाल पूछा गया था, क्या सीरिया किसी ओशन के साथ बाउंड्री बनाता है? ऑब्वियस सी बात है, मेडिटेरेनियन सी के साथ सीरिया बाउंड्री बनाता है। ओके, तो यहाँ पे इदलिब प्रोविंस में जबल दुवाली एरिया में फहयाल अल फैक्शम की किसी बिल्डिंग में रशिया के वॉर प्लेन्स ने भैया बम बरसाए, 78 लोग मारे गए। तो छोटी सी न्यूज है, बहुत ज्यादा चीज देखने की जरूरत नहीं है। अभी के लिए सीरिया में कंडीशन कुछ ऐसी है कि जो सीरियन गवर्नमेंट है वो ऑलमोस्ट 70% ऑफ द सीरिया पे कब्जा करके बैठी है और बचा 30% जो इलाका है वो रेबल्स में बटा हुआ है। तो कुछ सीरियन बैक, कुछ टर्किश बैक्ड रेबल्स में बटा है, कुछ बाकी दूसरे फैक्शन ऑफ रेबल्स में बचा है। मतलब प्रॉपर बवाल हो रखा है सीरिया के अंदर। सीरिया के अंदर एक प्लेयर नहीं, जाने कितने प्लेयर्स इन्वॉल्व हैं और सब लोग अपने अपने इलाके के लिए लड़ रहे हैं। आगे चलते हैं आज की final news, interest on interest waiver to cost exchequer साढ़े सात हजार करोड़। मैंने आपको पहले ही बताया था, कल ही बताया था, एक्चुअली 3-4 दिन से ये वीडियो चल रही है। फाइनली सरकार ने बैंकों से बोल दिया है कि 5 नवंबर 2020 तक 1 मार्च से लेके 31 अगस्त के बीच में जो एक्स्ट्रा पैसा, एक्स्ट्रा इंटरेस्ट माफ किया था सेंट्रल गवर्नमेंट ने, वो रिफंड कर दो। 1 मार्च से लेके 25 मार्च के लगभग आपको पता है कि लॉकडाउन लगा था दोस्तों देश में, तो 1 मार्च से लेके 31 अगस्त तक जिसने भी 2 करोड़ रुपए तक के लोन ले रखे हैं बैंकों से, उनको इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट नहीं देना है। मतलब इंटरेस्ट देना है सरकार को, बैंकों को, बट सिंपल इंटरेस्ट पे देना है, कंपाउंड इंटरेस्ट पे नहीं देना है। तो यहां पे कितने लोगों को बेनिफिट हो रहा है? 75% ऑफ द टोटल बोरोवर्स को बेनिफिट हो रहा है। और सिस्टमेटिक क्रेडिट यानी इन बैंकों ने जितना पैसा बाहर घुमा रखा है उसमें 40% ऑफ द मनी पे इफेक्ट आ रहा है।
तो 40 percent of the system credit पे इफेक्ट आ रहा है, 75% ऑफ द बोरोवर्स पे इफेक्ट आ रहा है, और इनके चलते जो खर्चा होगा सरकार का वो होगा साढ़े सात हजार करोड़। ये खर-, सर, खर्चा सरकार खुद से बियर कर रही है। शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक जिन्होंने पैसा घुमाया है लोन पे, उनको ये पैसा खत्म नहीं करना है। तो ये पैसा कौन रिफंड कर रहा है? ये पैसा सरकार रिफंड कर रही है। हालांकि यहां पे एक व्यू पॉइंट और दिया गया था कि जब ये डेप्ट मोरेटोरियम की फैसिलिटी दी गई तो कुछ लोगों ने डेप्ट मोरेटोरियम लिया, इस समय पे अपनी ईएमआई नहीं दी, कुछ लोगों ने नहीं लिया। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि चाहे किसी ने 1 मार्च से लेके 31 अगस्त के टाइम पीरियड में ईएमआई भरी हो चाहे नहीं भरी हो, आप ये बेनिफिट सबको देंगे। तो एक व्यू पॉइंट ये निकल के आ रहा था कि जितने लोगों ने इस बेनिफिट को अवेल किया, अपनी ईएमआई नहीं भरी या कम पैसा भरा, अगर सिर्फ उनकी मदद करनी होती तो साढ़े सात हजार में काम नहीं बनता, साढ़े सात हजार करोड़ की जरूरत नहीं पड़ती, उससे आधे में काम बन जाता। लेकिन चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि सबको बेनिफिट दीजिए, बाद में सरकार ने बोल दिया कि ठीक है भाई सबको बेनिफिट देंगे जिन्होंने जिन्होंने 2 करोड़ तक का लोन लिया है, तो साढ़े सात हजार करोड़ का टोटल खर्चा आ रहा है इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट वेवर। यानी कि कितना पैसा वापस मिलेगा बोरोवर्स को, जो कंपाउंड इंटरेस्ट उनके ऊपर लगता है इस समय का, और जो सिंपल इंटरेस्ट उनके ऊपर लगता है इस समय का, 6 महीनों का, 1 मार्च से लेकर इकतीस अगस्त तक का, इसके बीच का जो डिफरेंस है वो वापस कर दिया जाएगा किसको, बोरोवर्स को। तो बोरोवर्स नॉर्मल केस में इस टाइम पीरियड में कंपाउंड इंटरेस्ट देते हैं, लेकिन अब वो सिर्फ सिंपल इंटरेस्ट देंगे। तो बीच का अगर उन्होंने एक्स्ट्रा पैसा दे रखा है बैंकों को, तो वो पैसा बैंक के रिफंड कर देंगे। कब तक? 5 नवंबर 2020 तक। ये ऑर्डर आ गया सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। जनरल स्टडीज पेपर 2 में चीज आपको काम आएगी। Thank you for watching, have a great day.